मतलब पूरा मैजिकल दिख रहा है, मतलब एकदम लैंडस्केप पूरा चेंज हो गया। अभी खाना तो बन गया है, लेकिन हमको खाने के लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। नमस्ते, नमस्कार, जय जगन्नाथ। मैं Shrikant आपको स्वागत करता हूं life to explore में। लास्ट वाला जो हमारा कैंपिंग वाला trip था, कैंपिंग मतलब वो ऑर्गेनाइज्ड फॉरेस्ट में कैंपिंग था वो, और ये टाइम जा रहे हैं सेल्फ कैंपिंग। सब कुछ हमको ही अरेंज करना है। मैं तो वैसे हिंट दिया था लास्ट ब्लॉग में, तो पूरा खुद ही कैंपिंग करेंगे तो सारे चीज़ तो हमको ही इकट्ठा करना पड़ेगा जो कुछ भी चाहिए। तो मैं दिखाता हूँ हम क्या क्या चीज़ लेके जा रहे हैं। पहले शुरुआत करते हैं मेडिसिन से, क्योंकि ये तो एक सीख मिली। वैसे हम जनरली कैरी करते हैं रोड ट्रिप में, लेकिन लास्ट टाइम क्या हुआ, एक दिन के लिए जा रहे हैं, कौन लेके जाता है करके हमने नहीं लिया। फिर आपने देखा कि मानी का थोड़ा तबीयत ठीक नहीं था, लूज मोशन ये सब, वोमिटिंग हुआ, इसलिए सारे मेडिसिन जो कि हम कैरी करते हैं वो कर रहे हैं, ले रहे हैं सब। आप देख सकते हो राइट, फर्स्ट एड किट के साथ पैरासीटामोल, पेट दर्द, सर दर्द से लेके सब कुछ जो कुछ भी बेसिक मेडिसिन होता है सारे हम कैरी कर रहे हैं। फिर टॉर्च बहुत इंपॉर्टेंट है, दो टॉर्च है हमारे पास, क्योंकि ये तो वो जगह पे कुछ है नहीं राइट, अंधेरा रात को मैनेज करने के लिए टॉर्च। फिर खाना पीना के लिए हमारा सारे स्नैक्स आप बोल सकते हो, इवन दूध, ये वाला दूध तो बहुत दिन तक रहता है, तो चाय पानी कॉफ़ी वॉफ़ी बनाने के लिए, बटर मिल्क, इमरजेंसी के लिए मैगी, फिर बाकी केक वेक बिस्किट, जो कुछ भी स्नैक आपको चाहिए पूरा स्नैक्स का हमारा बॉक्स है। नॉर्मल लगेज। फिर ये है हमारा टेंट, 3 पर्सन टेंट। मुझे नहीं लगता हमको टेंट में सोना पड़ेगा, हम हमारा वैन में ही सोएंगे, बट फिर भी इन केस लगा कि टेंट लगाना है तो टेंट यूज़ करेंगे। ये हमारा छोटा सा चेयर आयुष्मान के लिए। फिर ये बड़ा सा टेबल है, फोल्डेबल टेबल है। और ये हमारा टॉयलेट टेंट। एक्चुअली ना मैं एक पूरा वीडियो बनाया है टॉयलेट टेंट हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, उसका लिंक मैं दे दूंगा। तो ये हमारा क्या बोलते हैं प्रेशर कुकर, ये सब वेजिटेबल जो कुछ भी चाहिए, राइस दाल, ये सब, पानी वानी। और पानी हम जो 25 लीटर वाला आता है उसका दो ले लेंगे। बाय the way ये टाइम हम अकेले नहीं जा रहे, हमारे साथ और एक कपल है, बहुत लोग तो जानते हैं ऑलरेडी, मनाली में वो लोग हमारे साथ थे साइड वाला रूम में।
मिलाएंगे, जो नए हैं वो तो मिलेंगे, पुराने लोग को तो पता हो गया रहेगा किसकी बात कर रहा हूँ। बस ये सारे चीज़ को अभी फिट करवाना है हमारा कैंपर वैन के अंदर। और बाकी बहुत सारा चीज़ जैसे कि तारपलिन हो गया, हमारा जो ये रहता है 12 वोल्ट सॉकेट से जो चलता है पावर सप्लाई वो, उसके बाद कैंपिंग चेयर, बहुत सारा चीज़ ऑलरेडी गाड़ी में है। तो चलो फिर गाड़ी में इसको पैक करते हैं। ये सारे चीज़ ऑलरेडी गाड़ी में है। ये हमारा स्टोरेज बॉक्स जो बेड का एक प्लेटफॉर्म रहता है ना एक वाला, तो ये इसके अंदर काफ़ी चीज़ें है, जैसे कि हमारा ये हो गया कुटनी, कैंपिंग चेयर, तरपलिन और गैस व्यास भी ऑलरेडी गाड़ी में है। तो इसमें एक एक करके रखते हैं। ले आयुष्मान कैमरा पकड़। तो ये सब हमारा अंदर रह जाता है, टेंट वेंट सब कुछ। Truck fully loaded, yes. तो ऑल सेट, अभी मिलते हैं सुबह। Good morning. <laughs> हमेशा की तरह हम लोग रेडी हो गए सुबह सुबह। अभी 5 o'clock ही बज रहा है, 5:05, और हम जा रहे हैं कुर्ग। ये ना तीसरी बार है 2 महीने के अंदर, क्योंकि हमको जिधर कैंपिंग करना है लेक के साइड पे ही कैंपिंग करना है, और हम ऑलरेडी उधर कैंपिंग कर चुके हैं, डिटेल में बताएंगे। फिलहाल निकलते हैं क्योंकि अंधेरा है, हमको 5-6 घंटा कम से कम ड्राइव करना होगा। चलो आयुष्मान, आयुष्मान भी उठ के रेडी हो गया। आयुष्मान एक्साइटेड है क्योंकि उसका साइकिल जा रहा है उसके साथ। <laughs> चलो, वेदर रिपोर्ट के हिसाब से तगड़ा बारिश है, तगड़ा, मतलब सुबह से शाम तक बारिश ही बारिश है। मतलब कैंपिंग का तो एकदम बहुत ही बढ़िया, Monsoon का फील पूरा लेंगे आज।
ब्रेड जैम खा के ही सोना है।
वो चलेगा, कुछ भी खा के सो जाएंगे। जो Monsoon का फीलिंग नेचर में रहेगा ना, उसका मजा अलग है। घर से तो बालकनी से देख ही रहे, लेकिन उसका मजा अलग ही रहेगा
खुला मैदान में।
खुला मैदान में। लगभग हमने 100 किलोमीटर कवर कर लिया। ब्रेकफास्ट करने के लिए रुके, और जिसकी बात मैं कर रहा था,
हेलो।
वापस आ गए बेंगलोर।
हम वापस आ गए।
वाह, ये लोग उत्तराखंड से, सॉरी हम लोग उत्तराखंड से आए, ये लोग नॉर्थ ईस्ट से आए, और फिर बेंगलुरु में तो कहाँ जाएंगे, इधर ही तो घर पे ही आना है, है?
वही तो है।
तो कैंपिंग फिर से हमने तो स्पीति में कर चुके हैं, हमता पास में मिलके कर चुके हैं, और ये फिर से
और बैंगलोर में रहोगे तो ये एक अच्छी चीज़ है ना, आसपास घूमने के लिए बहुत सारे जगह है।
करेक्ट करेक्ट, बहुत सारा है।
और कुछ हो भी ना हो तो ढूंढ लेना चाहिए, क्योंकि वीकेंड में घर पे करोगे और क्या।
क्या करेंगे, हाँ वही तो। <laughs> पूरा मंडे टू फ्राइडे तो काम रहता है, सैटरडे संडे क्या करेंगे।
हाँ।
आजकल Shrikant थोड़ा ज़्यादा ही बिजी है।
फिर भी लोग बोल रहे हैं रोज घूम ही रहे हो। आयुष्मान का स्टडी का क्या, अभी क्या हो रहा है, मंडे टू जो सैटरडे संडे घूमते हैं उसका 3 ब्लॉक बनता है, तो कंटिन्यूसली ब्लॉक चलता है, तो लगता है कि हम घूम रहे हैं, ऐसा नहीं है, सिर्फ वीकेंड में ही टाइम तो मिलता है, बाकी मंडे फ्राइडे का है।
तब लगता है वैसे। हाँ हाँ।
हाँ, बहुत डिफिकल्ट होता है कि काम के बीच में थोड़ा टाइम निकाल के ब्लॉग बनाना और घूमना।
हाँ।
और हमें ना बोलना ही नहीं चाहिए, हम तो इतना कंटिन्यू करते हैं ना।
<laughs> हाँ, वो तो है ही।
नहीं, इनका अगर ब्लॉग कंटिन्यू नहीं है तो वो आएगा, वो पुटराली वाला ब्लॉग उनको जाके देख लेना। उनका जो नॉर्थ ईस्ट चल रहा था ना, वो बीच में अटका पड़ा है क्या?
हाँ, अटका पड़ा है, बहुत लोगों ने कंप्लेन किया है।
नहीं, 10 दिन से नहीं आया है।
लोग सीधा इधर देखेंगे तो बोले अरे ये तो बेंगलुरु आ गए।
तो बीच में 1-2 महीने
वो अभी तक ब्लॉग में है नॉर्थ ईस्ट में, लेकिन
हाँ।
एक्चुअली बैंगलोर में है, अभी तक
बेंगलोर में है।
एनीवे चलो
हमारा अप्रैल का चल रहा है।
ब्रेकफास्ट करते हैं। आयुष्मान आदि योगी के पास आ गए हम। हैं?
साइकिल नो ही है तो
नहीं, इनको सांबर ज़्यादा दिया, इसको दिया ही नहीं बिल्कुल।
मतलब वही दो इडली कितना क्वांटिटी ज्यादा लग रहा है। अब पता नहीं ये क्यों दिया, इसका क्या करूँ।
हाँ मसाला दो, नहीं ये पूरी दो, उधर मसाला दो। <laughs> आयुष्मान कंफ्यूज हो जा रहा है।
आयुष्मान स्लो मोशन रहा।
आयुष्मान तेरा पूरी आ गया, बहुत छोटा छोटा साइज का पूरी दिया ना आयुष्मान जैसा।
ये तो हम चारटे खाई दूँ।
हो गया हमारा ब्रेकफास्ट। अभी कितना डिस्टेंस कवर करना है भाई?
500।
500 500 कहाँ से है आयुष्मान? चलो मुझे लग रहा है 100 किलोमीटर हमने कवर किया था, तो 170 के आसपास है।
और 13 किलोमीटर।
तो हम 11:30, 11, 11:30 बजे तक पहुंच जाना चाहिए। Let's see.
हमने कुशल नगर क्रॉस किया, क्रॉस करने के बाद मेन रोड से डाइवर्सन लिया टुवर्ड्स हरंगी डैम का जो बैक वाटर है वो साइड पे। अभी थोड़ा सा फॉरेस्ट जैसा रूट आएगा, फॉरेस्ट क्या फॉरेस्ट ही है एक्चुअली, लेकिन शायद 3-4 किलोमीटर का रहेगा। उसके बाद पानी दिखने लगेगा। देखते हैं अभी एक अच्छा सा स्पॉट देख के रुकाते हैं क्या सीन है। बहुत दिन पहले आया था मैं, वैसे 2.5 साल के ऊपर हो गया रहेगा।
हाँ, 3 साल हो गया।
हाँ 3 साल हो गया ना, बहुत दिन से नहीं आए थे।
हाँ,
उससे पहले तो 2-3 बार आए हैं। तो अभी का सिचुएशन पता नहीं, इसीलिए बोल रहा था कैंपिंग करने जब तक करेंगे नहीं तब तक आइडिया नहीं है।
पता नहीं चलेगा।
<laughs> कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, पानी का लेवल क्या है कुछ आइडिया नहीं है।
हाँ
नहीं तो होम स्टे में रुक जाएंगे, क्या है ऑप्शन।
हाँ,
हमेशा प्लान भी तो होना ही चाहिए, ये नहीं हुआ तो क्या होगा। और बाकी जो हमारा सब अरेंजमेंट है वो किधर पहले कुक कर लेंगे, हमारा तो गाड़ी में वैसे सेटअप रहता ही रहता है। पहुंच गए हम हरंगी बैक वाटर में। जगह का हम जायजा ले रहे थे ना, मतलब पानी का लेवल इतना ज़्यादा बढ़ गया रहेगा हमको बिल्कुल ही अंदाज़ा नहीं था।
<laughs> हाँ
कुछ मिला?
अरे भयंकर जगह मिल गया <laughs> क्योंकि प्राइवेसी बहुत ज़रूरी है।
हाँ,
तो इधर देख सकते हो बहुत लोग आते हैं वैसे। और पानी का लेवल देखो 20% ही था पानी, अभी 80% ज़्यादा है। आप सोच सकते हो। ये जो दूर टापू दिख रहा है ना थोड़ा, उधर तक हम जाते थे एक्चुअली। वैसे इवनिंग को भी आएंगे बहुत सारा गाड़ी, बहुत गाड़ी आएगा।
हाँ,
ये डे ट्रिप के लिए भी अच्छा है।
हाँ डे ट्रिप कोई मतलब ऑफबीट लोकेशन के लिए आ सकते। वैसे जिसको नेचर पसंद है वही आएगा, नहीं तो इधर कुछ तो है नहीं, सिर्फ पानी जस्ट है, सराउंडिंग सीनिक ब्यूटी है, that's it.
नहीं, इवनिंग में टाइम स्पेंड करने के लिए बहुत अच्छा है।
हाँ
रात में मच्छर जरूर होंगे, लेकिन
हो सकता है, यस।
हाँ, मैं ओडोमॉस लेके आई हूँ।
<laughs> ओडोमॉस की <laughs>
हमारा सप्लाई चेन
क्या है, पेट खराब है, मच्छर ने काटा, सर दर्द।
मेरा ही खुद हो जाता है।
खुद को ही प्रॉब्लम हो जाता है, क्या करे। वैसे डिब्बा पूरा है, मेडिसिन का डिब्बा लेके आए हैं। चलो सब निकल गए, हम भी चलते हैं ताकि हमको कोई ढूंढे ना कि उधर है। <laughs> हम भी निकल गए, लेकिन हम निकल गए दूसरे जगह पे।
वो ये सोचे कि हम भी निकल गए, हाँ, लेकिन हैं हाँ दूसरे जगह में।
<laughs>
या फ्रेश कर रहा है।
ସିନା ଥିଲା ନା ଏନି ଏରିଆ ସବୁ ପୋଇ ଯାହା ଥିଲା ହେଲା ନା, ଦେଖ ପୋଇ ପାଣି ପଳେଇ ଆସିଛି ଦେଖୁଛ ନା। ଓହୋ
इधर खुपचे में है गाड़ी।
<laughs> गाड़ी को छुपा के रखें।
Okay fine.
पानी बहुत ज़्यादा है, पानी का लेवल, इसलिए ज़्यादा कुछ तो ऑप्शन है नहीं, तो हम वो पानी को लग के एक पदंडिया है, इसके साइड पे ऐसा कुछ जगह मिला हमको, परफेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं। हमारे पास तो तारपलिन है, सब कुछ है, तो इसका जुगाड़ कर देंगे अभी। एक चेयर इधर, काफ़ी चेयर है हमारे पास, हो गया पूरा। ये कुटनी 24 आवर्स।
हाँ सुपर, वो फर्स्ट टाइम यूज करছি।
ऐसे ऐसे रहियो ना, ये ମଝିରେ यूज କରୁଥିଲେ।
ओह परफेक्ट। आइस बॉक्स के साथ चिकन विकन सब मैरिनेट होके सब कुछ रेडी होके है।
हाँ हाँ, खाली ତା ଉପରେ ପକେଇଦେବା କଥା।
हाँ हाँ,
ପେଟ ଭିତରୁ ଯିବା ବାକି ଅଛି।
ଯିବା ବାକି ଅଛି।
सिर्फ अंदर जाना बाकी है। ओके, ये आइस बॉक्स में ना वेज नॉन वेज सब कुछ मस्त। अभी तक आइस है, सुबह निकले थे, ये कल रात से रखा था ना,
हाँ,
नहीं, आइस सुबह आइस रखे थे।
और सुबह आइस रखे थे अभी तक, मतलब जैसे कि वैसे ही है। आइस दिख रहा है नीचे, मस्त है ये, अच्छा है, टेस्टिंग हो गया।
और उसमें एक पैकेट भी है, वो अभी मिला।
वो जो वो आइस वाला पैकेट ही है क्या?
हाँ, ये वाला,
ओ अच्छा अच्छा, ये तो काफ़ी काफ़ी टाइम तक ये रहेगा ना।
ये बहुत अच्छा काम करता है ये।
परफेक्ट। और ये मोस्टली सारे चीज़ ना इवनिंग हमारा डिनर का प्रिपरेशन के लिए ये होगा।
हाँ,
अभी लंच के लिए प्रिपरेशन चल रहा है। क्या बनाएंगे लंच में बताओ?
सप्लाई चेन एंड कुक बताएं।
हैं?
हमारा सप्लाई चेन में तो सिर्फ कटिंग डिपार्टमेंट में हूँ, सप्लाई चेन सप्लाई दे कर रहे हैं।
नहीं, आइटम देखने से पुला जैसा लग रहा है।
पुलाव ही होगा। हैं? परफेक्ट।
पुलाव के साथ पनीर, वेज बिरयानी, सब मिला के एक ही कर देते हैं।
पनीर, और पनीर पुलाव ही कर देते हैं ना, पनीर बिरयानी टाइप कर देते हैं, पुलाव बिरयानी मिक्स, हाँ ऐसा ही कर देते हैं।
हाँ हाँ, अलग अलग करने से बहुत नहीं।
और आयुष्मान तो काम लगा हुआ है।
हमारा काठगढ़
मैं सरप्राइज हूँ कि वो साइकिल छोड़ के ये काम कर रहा है, ये सबसे सरप्राइज वाला बात है मेरे लिए।
हाँ,
देखो साइकिल लेके आया इधर। <laughs> लोकेशन तो बहुत ही बेहतरीन है यार, एकदम बेहतरीन। क्या आयुष्मान, ऑफ रोडिंग से चप्पल खराब हो गया तेरा? क्या ऑफ रोडिंग किया है तो इधर?
आयुष्मान थोड़ा डेमो दिखाओगे?
<laughs>
कौन से वाला ऑफ रोडिंग है तुम्हारा चप्पल फट गया?
इतना ऑफ रोडिंग किया कि चप्पल उसका टूट गया, बताओ। साइकिल ठीक है लेकिन।
आज बनाएंगे हमारा वेज पनीर बिरयानी। ऐसे तो रश्मि ने सब काट कूट के रेडी कर लिया।
नहीं नहीं नहीं, सप्लाई चेन वो है, मैं तो सिर्फ आज कटिंग डिपार्टमेंट में हूँ।
<laughs> नहीं।
जितना वेजिटेबल अवेलेबल था हम सब काट लिए हैं और बनाएंगे एक यम्मी सब वेजिटेबल पनीर बिरयानी। और इंस्ट्रक्शन यहाँ से आएगा, मैं ऐसे ऐसे करके घुमाऊंगी।
नहीं नहीं, दोनों मिलके ही बनाएंगे, ऐसे कुछ नहीं है।
एक्चुअली ना पहले सप्लाई चेन ये वाला था, ये देख रहे हो तो कौन सा पोजीशन में सोया हुआ है, अंदर अंदर चला गया। ये सप्लाई चेन वाला था, सब कुछ पीछे से भेज रहा था, लेकिन अभी तो सप्लाई चेन का कोई कमी नहीं है। देखो ये चुपके पे है।
आज थोड़ा चेंज हुआ है।
पूरा पोज में।
चम्मच हिलाने से कोई शेफ नहीं बन जाता।
किसने कहा? कोई भी रेस्टोरेंट में जाओ, शेफ लोग सिर्फ चम्मच हिलाते हैं, सप्लाई आता है पीछे से।
हाँ, हेल्पर बने, वो शेफ है, वो चम्मच हिलाएंगे।
आज मैं चम्मच हिलाऊंगी सिर्फ। गैस ऑन करें, पहले ऑन कर देते हैं।
हाँ, अरे
वैसे हमारे पास ना दो है, इनका तो ऑलरेडी है सेम टू सेम, ये वाला है, फिर हमारा 2 लीटर वाला है, फिर
हाँ
ओके, ऑन इस तरह
बड़ा प्रेशर कुकर है।
हाँ,
खाली लेफ्ट ही
मैं कर देता हूँ,
एक मिनट एक मिनट एक
ना सिर्फ।
वो ऑटोमेटिक ऑन नहीं होता है, वो उसको लाइटर चाहिए।
मिनट, Lighter lighter.
Okay okay,
<laughs> ये ऑटोमेटिक होता है, वो ऑटोमेटिक नहीं होता, वो देसी वाला है पूरा।
थोड़ा ज्यादा पोपट हो गया।
आग लगाना पड़ता है, ऑटोमेटिक जनरेटर नहीं है।
जला देंगे क्या? लगा देंगे, जला देंगे, क्या था सुमित बोला?
आग लगा देंगे, आग लगा देंगे।
हाँ, आग लगा देंगे।
ମାମା ଡାଉନ ଅଛି ତ। ରୁହ ସାଇଡ ମୁଁ ରାନ୍ଧି
ओ
ये देखो आयुष्मान पकाएगा बोल रहा है, ये देखो तुम
हाँ
छोटा शेफ, मतलब तुम्हें चेयर मिलेगा हम ऐसे खड़े होके, ये गलत बात।
लोग को नहीं पता कुछ भी।
है ना।
बैठो असिस्टेंट, बैठो। I let you know. मैं बोलूंगा क्या करना है, कब मसाला डालना है।
ओके, क्या करना है शेफ लोग,
ଦିଅ।
क्या क्या करना है बोलो।
करना क्या है पहले?
ଖାଇ ସେ ଥାମସଟା ଘାଣ୍ଟିଆଟା।
को चम्मच।
पहले ये थोड़ा ना तेल
मैं सबसे छोटी हूँ, आयुष्मान नहीं नहीं, आयुष्मान सबसे छोटा है।
इतना हेल्थ कॉन्शियस, उसका हेल्थ कॉन्शियस का देखो।
अरे बाप रे, नहीं आज में थोड़ा ज्यादा जाएगा उसमें।
और डाल सकते हैं।
हाँ, और थोड़ा ज्यादा जाएगा।
सबको तुम्हारे जैसे नहीं बनना है।
ये देखो, ये देखो, कौन बोल रहा है, कौन बोल रहा है।
कौन किसको कह रहा है?
आयुष्मान, सबको हमारे जैसे नहीं बनना है। और डालो थोड़ा। गए थे हम,
हाँ,
ହେଲା।
होता है ऐसे।
एक्साइटमेंट में ना सब कुछ भूल ही जाते।
और मैं इसको ऐसे हिलाती रहूंगी कि तुम बैठो मैं बनाती हूँ, मैं उसको।
थोड़ा सा ये करना पड़ेगा लगता है, ज़्यादा ये हो रहा है।
लो नहीं है।
खास करके जिंजर गार्लिक डालने के बाद ना थोड़ा सा कम आंच में करना पड़ेगा, नहीं तो वो लग जाता है नीचे से।
थोड़ा नमक डाल दो।
ये रात का मैरिनेशन को थोड़ा एनहांस कर रहे हैं, जिंजर गार्लिक पेस्ट कॉर्ड के साथ मैरिनेट कर रहे हैं, तो कि इवनिंग तक ना पूरा फ्लेवर उसके अंदर चला जाएगा और बेहतरीन बनेगा ये।
अभी से मुंह में पानी आ रहा है कि नहीं?
ओ हो, नॉन वेज सुन के तो पानी आना ही आना है।
मैं भी नॉन वेजिटेरियन हूँ।
आज तो वेजिटेरियन हो ना, आज हाँ, एक दिन के लिए वेजिटेरियन हो ना तो बनता है ना,
सिर्फ एक दिन के लिए।
Day wise vegetarian
day wise vegetarian ही है। अभी आयुष्मान को देगा ये, बोलेगा मुझे दे दो सब कुछ मैं मैरिनेट कर दूंगा। अचानक से बारिश शुरू हो गया। हम वो तारपलिन डाल ही रहे थे, वो पूरा इतना बारिश हुआ कि हम फिर अंदर आना पड़ा, कुछ कर नहीं सकते अभी।
हम कुछ प्लान किए, बारिश अपना ही काम कर दिया।
<laughs> हाँ ऑब्वियसली यार, यही तो मजा चाहिए।
चलो ये भी मजा है। हाँ
और हम मांग के आए थे भगवान जी बारिश तो करवा दो, कुछ तो होने दो।
मस्त दिख रहा है बाहर भी, पूरा मस्त दिख रहा है।
एकदम बढ़िया यार, मतलब पूरा मैजिकल दिख रहा है, मतलब एकदम लैंडस्केप पूरा चेंज हो गया। अभी खाना तो बन गया है, लेकिन हमको खाने के लिए थोड़ा वेट करना पड़ेगा। वैसे अंदर तो खा सकते हैं, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर।
एक्चुअली ना हम जैसे स्टार्टिंग में सोचा था टी वाला कर देंगे और टारपलिन डाल देंगे तो प्रॉब्लम नहीं होता।
हाँ
ये टी का चक्कर में हम नहीं किए ना, तो हम जैसे प्लान किए तो सिर्फ 5-10 मिनट पहले बारिश हो गया, नहीं तो परफेक्ट प्लानिंग था।
अभी भी होगा, छाता लेके इसको थोड़ा पीछे सरका सकते हैं।
हाँ वो है, पर रहने दो।
ठीक है, अभी जाने दो,
हाँ कुछ टाइम के बाद करेंगे।
करेंगे। छता आना
अच्छा
छाता है, भीगेंगे अभी वहां जाके एक राउंड लगा के आएंगे।
छाता है, सब कुछ है, कोई टेंशन नहीं।
साइकिल कैरियर सीट है साइकिल में
नहीं।
हाँ हाँ, बारिश बोल रहे थे लेकिन थोड़ा जल्दी आ गया। हाँ? हम बोले सोने के बाद आना चाहिए, रात को मजा आएगा साउंड से।
नहीं। भगवान ने कहा बारिश चाहिए अभी ले लो, वेट क्यों करोगे?
अभी ले लो।
सब जाओ उदा।
ओके
ओ हो हो, अरे खुशबू तो बहुत जबरदस्त आ रहा है। रात का भी बंदोबस्त है एक्चुअली, हमने एक साथ ना दोनों टाइम के लिए बना लिया, क्योंकि हमको पता था कि रात का कुछ भरोसा नहीं है। <laughs>
ଖାଇ ତତେ ଖୋଇଲେ ତାକୁ
डायरेक्ट खाई दो।
ବନ୍ଦ କରିଦେ, ବନ୍ଦ କରିଦେ, ଥଣ୍ଡା ହେଲେ ଟିକେ।
खीर खा पकाऊ टिके
तीनों मिलके बनाए ना इसलिए।
पुलाव बना या खिचड़ी बन गया?
नहीं, पुलाव ही बनाए, बिरयानी बनाए।
नहीं, खुशबू जैसा हो रहा था ना, लग रहा था कि बहुत जबरदस्त बनने वाला है, एकदम परफेक्ट।
बनाए पूरा।
ये देखो, मतलब इसका जो कंसिस्टेंसी भी है।
ये चावल भी पूरा खुला खुला है,
हाँ, चावल भी खुला खुला है। यार लाइफ में ऐसा कितना बार मौका मिलता है ऐसा heavy rain में बैठ के पुलाव खाना, वो भी लेक के किनारे।
ये अलग बात है कि अभी लेक दिख नहीं रहा है।
हम भगवान को कुछ मांगते हैं ना, उसे ज्यादा ही दे देते हैं, मतलब एकदम छप्पर फाड़ के।
छप्पर फाड़ के।
बारिश फारिश जबरदस्त हुआ, बहुत मजा आया। और ऐसा बारिश में खाना खाना, हमारा लंच करना, एक unique experience, life time memory हो गया। इसके बाद ना हमारा रात को प्लानिंग है खाना, बहुत बड़ा प्लान है,
बहुत बड़ा प्लान है, <laughs> बहुत बड़ा प्लान है।
भगवान ही पता चला तुम्हारा प्लान इतना है, भगवान का इतना है।
हाँ होगा, कुछ तो होगा।
हो गया।
तूफान ही आएगा आज, तो तूफान ही करेंगे।
देखते हैं क्या करना है, हम कैसे सोएंगे, कैसे खाना बनाएंगे, ऐसा जगह पे कैसे हम कैसे पार्टी करेंगे,
और कैसे पार्टी करेंगे। हाँ
वो इम्पोर्टेंट है ना।
वो सब तो
हाँ, खा के सोना तो रेगुलर है, यहाँ पे आए तो पार्टी तो बनता है।
ऑब्वियसली। <laughs> तो वो सब कैसे होता है वो सब हम नेक्स्ट ब्लॉग में कवर करेंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोग को अच्छा लगा रहेगा ब्लॉग। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट ब्लॉग में। Till then take care, bye bye,
जय
जय जगन्नाथ।
जय जगन्नाथ।
जगन्नाथ।
जय जगन्नाथ। और आयुष्मान वेट कर रहा था जय जगन्नाथ करने के लिए, भाग गया, साइकिल चलाना है उसको। ये देखो, बाय।
गेड़ा दे दे पड़ेगा।
<laughs>